हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकेंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं three of cups and non monogamous. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में या तो किसी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। अब देखिए सेलिब्रेशन किसी भी तरीके की हो सकती है, बहुत ही छोटी-मोटी हो सकती है या फिर बड़ी सेलिब्रेशन भी हो सकती है। और अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो ये कार्ड्स कहते हैं कि आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी Partner के अलावा और भी लोगों से आप कनेक्ट कर रहे हैं। अब ये थोड़ा-थोड़ा सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने फ्रेंड सर्कल से ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, जो भी आपका सोशल सर्कल है उसमें आप बहुत एक्टिव हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि ऑपोजिट सेक्स के लोगों के साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा और ऑपोजिट सेक्स से कनेक्ट करने का यहाँ पे कोई गलत मतलब नहीं है। होता है ना कि भाई हम अपने और ऑप्शंस एक्सप्लोर करना चाहते हैं या in a very healthy way हम और लोगों से भी कनेक्ट करना चाहते हैं। हम बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट अपने Partner के ऊपर अपनी हर चीज़ के लिए नहीं होना चाहते हैं। और ख़ास कर देखिए जब आप एक ही Relationship में रहते हैं, इनफैक्ट देखिए एक ही Relationship में तो हमें रहना चाहिए, लेकिन जब हम टू मच यू नो अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स के लिए अपने Partner के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं तो फिर कहीं हम परेशान होते हैं। तो हमें लॉयल ज़रूर रहना चाहिए, लॉयल्टी तो सबसे प्राइम है। But at the same time जब हम अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं, अपने Partner को अपनी लाइफ का सेंटर पॉइंट बना के हर चीज़ उनके आसपास रिवॉल्व करते हैं, तो फिर हम परेशान होते हैं। तो यहाँ पे मेरे कहने का मतलब सिर्फ ये है कि शायद आपको ऐसे लग रहा हो पीछे कि भाई आप बहुत ज़्यादा ही Partner पे फोकस कर रहे हैं, आपको और भी कनेक्शंस बनाने की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल्स हैं। ये कार्ड्स के हिसाब से देखें तो ये कार्ड्स कहते हैं कि आप और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। अब किसी भी तरीके से हो सकता है, जैसे मैंने अभी बताया सोशल सर्कल में ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं या फिर यू नो आप और लोगों से इन अ हेल्दी वे कनेक्ट कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स एंड इंडिपेंडेंट के कार्ड्स भी इसी चीज़ को कहते हैं जो मैंने अभी आपको कहा। आप बियॉन्ड द पॉइंट अपने Partner के ऊपर अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स या फिर you know किसी भी चीज़ के लिए डिपेंडेंट नहीं होना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा सा आपने अपने ऊपर डिपेंडेंट होना है और थोड़ा लॉजिकली भी हो सकता है आप मिड अक्टूबर में या अक्टूबर मंथ में चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। आपका कम्युनिकेशन स्ट्रेट और ब्लंट रहता, स्ट्रेट फॉरवर्ड और ब्लंट रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं देखिए मिड अक्टूबर के लिए खासकर आपकी तरफ से इमोशन सेंटिमेंट्स मिसिंग रह सकते हैं। आप बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल नहीं होते हुए दिख रहे हैं Partner को लेकर, इस Relationship को लेकर, क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है ये आप ही की एनर्जीज हैं और कुछ के लिए हो सकता है कोई फीमेल है, ये फीमेल कोई भी हो सकती है, आपकी मदर, सिस्टर, फ्रेंड, कोलीग कोई भी हो सकती हैं जो आपको थोड़ा सा इन्फ्लुएंस कर रही हैं। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि आपके इंटेंशंस गलत हैं, आपके इंटेंशंस ठीक-ठाक रहते हुए दिख रहे हैं। और इसी चीज़ को यहाँ पे स्टार का कार्ड कंफर्म कर रहा है। बहुत एक ट्रांसपेरेंसी आप मेंटेन कर रहे हैं, आप कोई भी चीज़ अपने Partner से छुपाते हुए नहीं दिख रहे हैं। और इनफैक्ट देखिए साथ ही साथ आप बहुत गिविंग भी रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये ना हमारा बड़ा एक वहम होता है कि भाई अगर हम लॉजिकली चीज़ों को डील करेंगे तो हमें विड्रॉ करना है या फिर हम you know ऐसे माइंडसेट से फीलिंग्स, प्यार, मोहब्बत सामने वाले के लिए नहीं महसूस कर सकते। यहाँ पर देखिए दोनों ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। बहुत गिविंग हो रहे हैं, ट्रांसपेरेंट हो रहे हैं और बहुत क्लैरिटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ फिर से मैं कहूँगी इंडिपेंडेंट होना चाह रहे हैं। और इंडिपेंडेंट का मतलब ये नहीं होता है कि भाई Relationship ख़त्म कर दिया, इक्का दुक्का के लिए हो सकता है, बट इंडिपेंडेंट का मतलब होता है कि भाई मैं आपके साथ हूँ, आपको लव करता हूँ, करती हूँ, लेकिन मैं बिल्कुल एक आदत आपकी नहीं रख सकता हूँ या रख सकती हूँ, या मैं अपनी लाइफ को आपके आसपास नहीं रोटेट कर सकता हूँ, रिवॉल्व कर सकता हूँ। तो ये you know इंडिपेंडेंट का मतलब होता है। तो कुछ ऐसी ही एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग में या कुछ टाइम से आपके Partner बहुत स्टक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और हमने देखा कि कैंसेरियंस आप बहुत सोशलाइज कर रहे हैं, आप लोगों से मिल रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर आपके घर में कोई सेलिब्रेशन है और कहीं आपके Partner इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी, फिर से मैं कहूँगी एक स्टक एनर्जीज में, जहाँ पे उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि भाई वो क्या करें, वो आगे जाएं, पीछे जाएं, बहुत सारी चीज़ों को सुन के अनसुना कर रहे हैं और देख के अनदेखा कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए अनफिनिश्ड बिजनेस का कार्ड कहता है उनको ऐसे लगता है कि कुछ चीज़ें आप दोनों के बीच में अधूरी हैं जिनको डील करना बहुत ज़रूरी है, जिन पे वर्क करना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो अनफिनिश्ड बिजनेस है, अधूरी चीज़ें आप दोनों के बीच में हैं, उनको कहीं किसी लेवल पे क्लियर करना चाह रहे हैं, उनको सॉल्व करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए द मैजिशियन का कार्ड कहता है कि थोड़े से मैनिपुलेटिव हो सकते हैं, वो थोड़े से डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर सकते हैं। अब देखिए मैनिपुलेशन का मतलब हमेशा ही रॉन्ग नहीं होता है, कितनी बारी हेल्दी मैनिपुलेशन होती है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम हेल्दी मैनिपुलेशन क्या होती है? जब हमारी या किसी की भी you know intentions, motives, thoughts manipulation के पीछे ठीक होते हैं, अच्छे होते हैं, उनको लग रहा होता है सिंपली कि भाई सीधी उंगली से घी नहीं निकल रहा तो टेढ़ी उंगली करके निकालना पड़ेगा। और फिर से कहूँगी इंटेंशंस मोटिव्स ठीक होते हैं तो ये हेल्दी मैनिपुलेशन होती है, और जब इंटेंशंस मोटिव्स गलत होते हैं तो फिर एक नेगेटिव मैनिपुलेशन होती है। ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि आपके Partner की एक हेल्दी मैनिपुलेशन है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैजिशियन का कार्ड अपराइट है। और डीपर लेवल के लिए अनअप्रिशिएटेड का कार्ड कहता है कि आपके Partner को हो सकता है मन ही मन बहुत इस चीज़ की फीलिंग हो कि भाई आप उनको अप्रिशिएट नहीं कर रहे, और हो सकता है कि मिड अक्टूबर अक्टूबर में आपके Partner काफ़ी एक्शन लें, इनिशिएटिव्स लें, चीज़ों को रिजॉल्व या फिर सॉल्व करने की कोशिश करें। हमने देखा कि अक्टूबर स्टार्टिंग में स्टक महसूस कर रहे हैं, इतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, लेकिन मिड अक्टूबर में आउट ऑफ द वे जाके एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कहीं you know थोड़ा सा मैनिपुलेट भी कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली भी चीज़ों को डील कर रहे हैं। और जो भी आपका रिस्पॉन्स है, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है, तो हो सकता है कि आप उनकी इस मैनिपुलेशन को देख पा रहे हैं और आप उनके झांसे में नहीं आ रहे हैं, आप लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी उनको ऐसे लग रहा है कि भाई आप उनको अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं, आप उनके एफर्ट्स को रिकग्नाइज नहीं कर रहे हैं। एंड एंड अक्टूबर के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आपके Partner या तो आपके साथ लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं और एक long term stability, security, commitment आपके साथ चाह रहे हैं, या फिर आपको दे रहे हैं भाई लॉन्ग टर्म कमिटमेंट। आपसे ऐसा कह सकते हैं कि भाई चलो सेटल डाउन हो जाते हैं। ये कुछ कैंसेरियंस के Partner का होगा। और टेन ऑफ पेंटिकल्स फैमिली का कार्ड है, तो जैसे अभी बताया, या तो आपके साथ फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं या फिर उनकी फैमिली की इंटरफेरेंस है, इन्वॉल्वमेंट है, या आपकी फैमिली की तरफ से एक इंटरफेरेंस इन्वॉल्वमेंट महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग के लिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़ी सी एक रेस्टलेसनेस, थोड़ी सी एक एंजाइटी रह सकती है और कहीं एक स्टेबिलिटी नहीं रहती हुई दिख रही है आप दोनों के बीच में, बहुत ज़्यादा up and down, in and out चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। नाइट्स दे डोंट स्टे, और यहाँ पर ये ये कार्ड रिवर्स है, तो कहीं you know ना तो आप दोनों में से कोई एक कम्प्लीटली आ रहे हैं ना जा रहे हैं, और ये भी हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, या फिर ये भी हो सकता है चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, नहीं लेकर जा पा रहे हैं। डीपर लेवल के लिए नार्सिस्ट का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा सेल्फ सेंटर्ड हो रहे हैं, एक नार्सिस्ट वाली एनर्जीज महसूस कर सकते हैं। अब देखिए नार्सिस्ट ना बड़ा हैवी वर्ड है और नार्सिस्ट सुन के सब लोग बड़ा डर जाते हैं। यहाँ पर एक चीज़ का हमें ख्याल रखना है कि हम आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं कर रहे हैं, हम आपके Partner का या आपका कैरेक्टर एनालिसिस नहीं कर रहे हैं, यानी कि हम ये नहीं बता रहे हैं कि वो नार्सिस्ट हैं या आप नार्सिस्ट हैं। No, I am not saying that. कभी-कभी वो एक ट्रेट आ जाते हैं और कभी-कभी हेल्दी वे में भी आ जाते हैं। जब हम टू मच अपने Partner के लिए करते हैं, Relationship के लिए करते हैं और हमें वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता जो हम डिज़र्व कर रहे होते हैं या एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, तो हमें लगता है बस बहुत हो गया, अब हमें अपने सेल्फ पर भी फोकस करना है। और जब ये थोड़ा एक्सट्रीम हो जाता है तो वो नार्सिस्ट वाली एनर्जीज हो जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए हो सकता है बहुत माइनर सी ऐसी एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं। रीजंस जस्टिफाइड भी हो सकते हैं और अनजस्टिफाइड भी हो सकते हैं और नेगेटिव तरीके से भी हो सकता है। तो कहीं ये एनर्जीज रहती हुई दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही आपके Partner नार्सिस्ट हैं, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, बट यहाँ पर हम एनर्जीज़ की बात कर रहे हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज़ कहीं अक्टूबर स्टार्टिंग में रहती हुई दिख रही हैं, जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज कहीं इन एंड आउट एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड मिड अक्टूबर के लिए यहाँ पर five of cups and begging के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों में से जिसने भी कोई मिस्टेक करी, गलती करी, या फिर देखिए मिस्टेक और गलती भी बड़े हैवी वर्ड्स होते हैं। जैसे होता है ना कि Partner को मायूस किया या फिर कुछ ऐसा किया जो Partner को नहीं पसंद था, या फिर वो थोड़ा सा मायूस हुए, तो उस चीज़ को लेकर काफ़ी क्रिप कर रहे हैं। अब ये आप भी हो सकते हैं कैंसेरियंस कि थोड़ा सा रिग्रेट कर रहे हैं, थोड़ा सा अफसोस कर रहे हैं, काश ऐसा ना करा होता, काश वैसा ना करा होता। और इसमें देखिए जैसे मैंने अभी आपको कहा, ये भी हो सकता है कि Partner से रिलेटेड ऐसी एनर्जीज हैं या फिर अदरवाइज भी जब हम टू मच गिविंग हो जाते हैं तो हमें लगता है कि हमने क्यों इतना ज़्यादा किया कि सामने वाले ने हमारा एडवांटेज उठाया। अगेन मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा हो रहा है, मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ कि किस तरीके से हम एक क्रिबिंग वाली एनर्जीज में रह सकते हैं। तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा क्रिबिंग वाली, एक अफसोस वाली, एक रिग्रेट वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए बेगिंग का कार्ड कहता है कि इस चीज़ का एहसास है और Partner से रिलेटेड है तो कहीं लिटरली you know उनको कन्विंस करना चाह रहे हैं, बेग करना चाह रहे हैं, परस्यू करना चाह रहे हैं, भीख मांग रहे हैं कि भाई हमें अपनी गलती का एहसास है, प्लीज़ मान जाओ, इस चीज़ को मत पकड़ो, इस चीज़ को मत स्ट्रेच करो। एंड एंड अक्टूबर के लिए यहाँ पे the hierophant and gas lighting के कार्ड्स कहते हैं कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं। हेरोफेंट कहीं मैरिज का भी कार्ड है, तो हो सकता है कि मैरिज भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं। हालांकि देखिए आपके लिए अक्टूबर एंड के लिए स्टार का कार्ड है, which is again a very positive card, और आपके Partner के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो Partner ज़्यादा मैरिज, सेटलमेंट चाहते हुए दिख रहे हैं और हो सकता है कि आप भी इसके लिए किसी लेवल पे एग्री रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से देखिए हेरोफेंट का कार्ड कहता है थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड भी होते हुए दिख रहे हैं और अपनी ज़िद पर अड़े हुए आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रहते हुए दिख रहे हैं। और थोड़ा सोसाइटी, रिलीजन और इन सब चीज़ों का भी किसी भी लेवल पे रोल रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं हर कैंसेरियंस या फिर जिन भी कैंसेरियंस की लव लाइफ में सोसाइटी, रिलीजन का रोल किसी भी तरीके से रह रहा है उसको मेंशन कर पाऊँ। कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है, कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है, क्योंकि हेरोफेंट के नीचे गैस लाइटिंग का कार्ड है तो कहीं रिलीजन, सोसाइटी की वजह से भी कुछ इश्यूज, कुछ मुद्दे रहते हुए दिख रहे हैं जो थोड़ा सा बॉदर कर रहे हैं, जो थोड़ा सा परेशान कर रहे हैं। एंड अदरवाइज़ देखिए आप दोनों में से कोई एक थोड़े से मैनिपुलेटिव हो सकते हैं और मैंने अभी आपको कहा कि Partner की थोड़ी सी मैनिपुलेटिव सी एनर्जीज़ हैं। तो ये आप लोगों के लिए कैंसेरियंस अक्टूबर 2024 की लव टैरो रीडिंग है। हो सकता है कुछ चीज़ें आपको ठीक ना लगें और कुछ चीज़ें रीडिंग के बाद आपको किसी लेवल पे बॉदर करें, बट प्लीज़ टैरो रीडिंग को हमेशा एज गाइडेंस देखें, क्योंकि टैरो फिक्सेटेड फ्यूचर नहीं प्रिडिक्ट करता है। टैरो सिर्फ आपको ये कहता है जो आप अभी कर रहे हैं इसी के बेसिस पे आपका फ्यूचर बन रहा है। अगर आपको पसंद है, यानी कि जो आप चाहते हैं वही आप टैरो कार्ड्स में देख पा रहे हैं फ्यूचर के लिए, वेरी गुड, इसका मतलब आप राइट ट्रैक पे हैं, आप ऐसा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको टैरो में वो फ्यूचर नहीं दिख रहा जो आप चाह रहे हैं, तो आपने करंट सिचुएशन में चेंजेस करने हैं और ऐसा करेंगे तो आप फ्यूचर को भी चेंज कर पाएंगे। तो फिर से इस रीडिंग को एज गाइडेंस लें, कैसे आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं उसको, उस पर आप फोकस करें। तो अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आप कनेक्ट कर पाए हैं, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।